अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज हम आपके साथ Frozen Matar ka nimona बनाने की रेसिपी सीखेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। फ्रिज में आप matar रखते हैं और उसको फिर उसी तरीके से बनाते हैं जैसे कि आप ताज़े matar को बनाते हैं, तो बिल्कुल सेम वैसी नहीं बन पाती। कुछ टिप्स और ट्रिक होती है जिसको बनाने के बाद आप बिल्कुल भी एहसास नहीं कर पाएंगे कि आपने सीज़न की matar खाई है या Frozen Matar खाई है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाया है। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आया करें तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। सबसे पहले हम इसके लिए चटनी बना लेते हैं। दो सब्ज़ मिर्च और सब्ज़ धनिया हमने ली हुई है, इसे धुल के अच्छे से बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। मिर्च की क्वांटिटी इसमें कम ही रहेगी, तीखा ज़्यादा नहीं बनाना है। और यहाँ पे देखिए एक पाउच हमने Frozen Matar ली हुई है। ये matar हमने कच्ची स्टोर करके रखी थी, इसकी वीडियो भी हमारे चैनल पे अपलोड है, आप चाहें तो जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ आई बटन पे मैंने इसका लिंक दिया हुआ है। और यहाँ पे चेक करें, देखिए कितनी अच्छी सी हमारी matar है, बिल्कुल फ्रेश सी हमारी matar है। तो बस हम इसको धुल लेंगे और चलिए बना लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ कढ़ाई हमने ली हुई है और कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। तेल इसमें जो Frozen Matar होती है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, जो हम ताज़ी matar बनाते हैं उसमें थोड़ा तेल कम जाता है और इसमें थोड़ा सा ज़्यादा जाता है। अगर कम तेल डालेंगे तो बहुत ही रूखी रूखी सी आपकी matar बनेगी। तो यहाँ पे देखिए matar को हमने धुल लिया है। अगर हमने धुल के रखा होता तो फिर हम नहीं यहाँ पे धुलते, लेकिन हमने कच्ची matar को स्टोर करा था और उसे बिल्कुल भी नहीं धुला था। तो यहाँ पे हमने एक बार धुल लिया अच्छे से और तेल गर्म होते ही इसमें हम अपनी matar को ऐड कर देंगे। और देखिए हम आँच को यहाँ पे थोड़ा सा तेज़ रखेंगे, आँच को हमने लो नहीं करना है। क्वांटिटी हमारी बहुत ज़्यादा नहीं है तो हमने आँच को मीडियम रखा हुआ है। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं तो आँच को तब और तेज़ कर देंगे। तो थोड़ा तेज़ ही आँच पे पकाएंगे क्योंकि हमको यहाँ पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसे जलाना होता है। यहाँ पे हमने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया है और मीडियम आंच पे हम इसे चला के थोड़ी देर तक ढक देंगे। तकरीबन पाँच मिनट के लिए हम ढक्कन लगाएंगे ताकि matar अच्छे से गल जाए। एक कच्ची वाली matar है तो इसको थोड़ा सा गलाना भी है। जो उबाल के हम matar रखते हैं तो उसका भी एक अलग तरीका होता है बनाने का, इंशाल्लाह मैं वो भी शेयर करूंगी। यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए पानी तकरीबन खुश्क हो चुका है। अब हम यहाँ पे अपनी चटनी शामिल कर देते हैं। तो बस सेम इसी तरीके से बनाइएगा, इंशाअल्लाह ताला आपका भी nimona बहुत ही परफेक्ट बनेगा और बिल्कुल भी आप महसूस नहीं कर पाएंगे कि आप सीज़न वाली matar खा रहे हैं या फ्रिज में रखी हुई matar खा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए हम अच्छे से चला देंगे और थोड़ा सा देखिए मिक्सी को हमने खंगाल के इसमें पानी भी शामिल कर दिया है ताकि चटनी बहुत ही अच्छे से बिल्कुल बराबर से पक जाए इसके साथ और बहुत ही टेस्टी सा हमारा nimona बनकर तैयार हो। तो यहाँ पे हम अच्छे से चला देंगे और दो मिनट के लिए हम फिर से ढक्कन को लगा देंगे। दो मिनट ढक्कन लगा के हम इसे पका लेते हैं ताकि अच्छे से चटनी पक भी जाए और जो matar में रही सही कसर है वो भी गल जाए, पूरी हो जाए। तो तकरीबन तीन मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे। ढक्कन हटा के हम matar को चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए matar बहुत ही अच्छे से पक चुकी है और पानी भी काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है। थोड़ा बहुत जो पानी है इसे भी हम खुश्क कर लेंगे ताकि बहुत ही टेस्टी सा हमारा nimona तैयार हो जाए। यहाँ पे देखिए matar बहुत ही अच्छे से गल चुकी है, बस इतनी ही गली हमको चाहिए थी।
तो बस यही छोटी छोटी सी टिप्स होती हैं, आप इनको फॉलो करिए तो आपकी भी रेसिपी बहुत ही मज़े की बनेगी। बिल्कुल आपको शिकायत नहीं रहेगी कि Frozen Matar बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती, बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही अच्छी होती है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में, उम्र में, ज़िंदगियों में बरकत अता फरमाए, आप लोगों के घरों में सुकून मोहब्बत अता फरमाए, रमज़ान शरीफ की रहमत और बरकतें हासिल करने की सादत नसीब फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।